Hello friends, welcome to my channel, this is Subhash. चलिए देखते हैं कल मार्केट काउंट हम कर सकता है, कौन सा स्टॉक्स हम ट्रेड कर सकते हैं, उसके पीछे का लॉजिक क्या है। कल फिर निफ्टी का एक्सपायरी होने वाला है, उसके बाद फिर हम लोग को बैंक निफ्टी निफ्टी का वीकली एक्सपायरी होने वाला है, क्योंकि 26 हॉलीडे है तो वेडनेसडे को एक्सपायरी होगा। तो बहुत ही अच्छा मार्केट बनते जा रहा है, क्योंकि जितना ज़्यादा मार्केट रेंज बाउंड बनेगा उतना अच्छा मोमेंटम बन सकता है। चार पाँच दिन से हम लोग को एक स्मॉलर रेंज के अंदर मार्केट दिख रहा है, तो हम लोग ये एक्सपायरी कल हो गया या फिर फिन निफ्टी एक्सपायरी हो गया या फिर हम लोग एक्सपायरी निफ्टी बैंक निफ्टी में एक मोमेंटम देख सकते हैं। तो कल हम लोगों ने डिस्कशन किया था मार्केट ऊपर की तरफ मूव कर सकता है, बहुत ही अच्छे लेवल पे है। लेकिन इशू क्या होता है मार्केट के साथ, जब भी ये ऊपर जाने का कोशिश करता है डायरेक्टली गैप अप खुल जाता है, और गैप अप खुलने के बाद ना और ज़्यादा स्पेस नहीं बचता। आज अगर देखेंगे 43,000 राउंड लेवल है, और ये राउंड लेवल मैं आपको बार बार बताता हूँ, ये सारे राउंड लेवल के आसपास से कहीं ना कहीं सेलिंग आता है। 42,500, 42,000, 43,000, 42,000 कहीं ना कहीं बाइंग सेलिंग ये लेवल से आते हैं। आप देख रहे होंगे कि नहीं 42,500 के आसपास से यहाँ से सेलिंग रहा, फिर इसके ऊपर आया, क्लोजिंग ऑलमोस्ट सेम लेवल पे दिया, फिर ऊपर की तरफ मूव किया 500। दैट मीन्स आज अगर बहुत इतना बड़ा गैप अप खुला, खुलने के बाद एग्जैक्टली सेम स्पॉट पे किया और उसके बाद फिर ये रेंज बाउंड बन गया। यहाँ पे कंफ्यूजन होता है, इसलिए मैं बार बार बताता हूँ, अगर आपको लेवल नहीं मिल रहे हैं, अगर फ्लैट खुलता है या फिर 650, 600 के आसपास खुलता है ये लेवल पे, कल मैंने एक पॉइंट बताया था 600 के आसपास अगर आपको मिलता है या 650 के आसपास 100 टू 150 एसएल रखना और टारगेट थोड़ा सा बड़ा रख सकते हैं, क्योंकि हम लोग को बड़ा टारगेट मिल सकता है, एक ट्रेंडिंग मिल जाएगा। लेकिन खुला बहुत ऊपर तो कुछ कर नहीं सकते। लेकिन एक इशू ये है, मार्केट जब भी गैप अप खुल रहा है और ऊपर की तरफ सस्टेन नहीं कर रहा है तो कहीं ना कहीं सेलर थोड़ा सा एक्टिवेट हो रहे हैं। अगर सेलर को एक अपॉर्चुनिटी मिल जाए कि नहीं, हाँ ये अगर थोड़ा सा इमेजिन करो फोर्टी, क्योंकि गैप अप खुल रहा है यहाँ पे 2-3 दिन से गैप अप खुल रहा है, बहुत अच्छे से सस्टेन कर रहा है। अगर ये 42,600, 500 ये सारे लेवल अगर गैप डाउन खुलने का सस्टेन ना करे तो फिर डेफिनेटली यहाँ पे पैनिक सेलिंग आ सकता है और बहुत बड़ा सेलिंग मार्केट भी देखने के लिए मिल सकता है, क्योंकि बायर मार्केट है, बहुत टाइम तक वेट कर रहा है, सिमिलर रेंज पे ट्रेड कर रहा है, लेकिन मोमेंटम नहीं है मार्केट में कहीं पे। तो हम लोग को थोड़ा सा यहाँ पे नोटिस करना पड़ेगा। और फर्स्ट थिंग अगर हम लोग देखेंगे कल ओपन कहाँ पे होता है, इस एरिया पे अगर ओपन होगा फिर से हम लोगों को इधर वॉलेटिलिटी या फिर 42,950 के ऊपर ही प्लान करना, इसके नीचे प्लान मत करना, ये लेवल क्रॉस करते हुए प्लान मत करना, 950 क्रॉस करने दीजिए। अगर मोमेंटम फ्लैट खुलना है या थोड़ा गैप अप खुलने के बाद 950 क्रॉस करके निकल रहा है तभी प्लान करेंगे, 50 पॉइंट इमीडिएटली मिल सकता है 43,000, और उसके बाद साइकोलॉजी लेवल है 43,000, तो 50-60 रुपये और फ्लो में मिल सकता है। वहां पे आप लोगों को एक शार्प बाइंग मोमेंटम मिलेगा 950 अगर क्रॉस करता है। अगर मार्केट इमेजिन करो कि नहीं कल लिटिल बिट गैप डाउन खुलता है 700 600 ये लेवल पे, इट्स थोड़ा सा ये वार्निंग आ जाएगा कि नहीं जितने लोग बाइंग में पोजीशन होंगे आप कवर कर सकते हो या थोड़ा सा वेट कर सकते हो, क्योंकि यहाँ से अगर प्राइस एक्शन आपको 5 मिनट में दिखा तो एक सेलिंग प्रेशर भी बन सकता है, क्योंकि मार्केट कहीं जा नहीं रहा है, एक्सपायरी होने वाला है कल फिन निफ्टी का, फिर उसके बाद वीकली एक्सपायरी, उसके बाद फिर बजट होगा, तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं तो मार्केट को जाना है। तो यहाँ पर अगर गैप डाउन खुलता है जस्ट वेट करेंगे 5-10 मिनट, अगर ये प्राइस एक्शन नीचे की तरफ धीरे धीरे नीचे की तरफ अगर आ रहा है फिर हम लोग सेलिंग के लिए प्लान करेंगे। दैट मीन्स अगर कल आपको 600 500 ये सारे लेवल पे मिलता है, 42,000 अगर गैप डाउन खुलता है तब हम लोग थोड़ा सा वेट करके पाँच दस मिनट या पंद्रह मिनट के बाद अगर ये नीचे की तरफ आ रहा होगा प्राइस एक्शन बना के हम लोग शॉर्ट कर सकते हैं, एक अच्छा हम लोग को टारगेट डाउन साइड मिल सकता है। अगर कल आप शॉर्ट करोगे तो टारगेट बड़ा प्लान करना सो that कि नहीं, या फिर पोजीशन प्लान करना, क्योंकि यहाँ से अगर ये फॉल आता है नीचे की तरफ तो डेफिनेटली पहले ही ट्राई करेगा लास्ट स्विंग क्रॉस करने के लिए, तो एक बड़ा ट्रेंड भी मिल सकता है, क्योंकि ऊपर की तरफ बहुत अच्छा ब्रेकआउट भी दिया। आज अगर देखेंगे इसके अंदर ब्रेकआउट भी दिया है, ये ब्रेकआउट सस्टेनेबल दिख नहीं रहा है इसलिए क्योंकि प्राइस आज ब्रेक किया, ब्रेक करने के बाद यहाँ पे हो सकता था, मुझे लगा सेकेंड हाफ में एक ब्रेकआउट देके समय अराउंड 43,000 के ऊपर कहीं पे जाता तो ये सॉलिड क्लोजिंग होता, लेकिन क्लोजिंग थोड़ा सा नेगेटिव आ रहा है। बस ये अगर ब्रेकआउट फेल्योर अगर बनता है, इमेजिन करो कि नहीं यहाँ पे हम लोग ब्रेकआउट का सिनेरियो था और ब्रेकआउट पे मूव नहीं हुआ, यहाँ पे अगर देखेंगे ब्रेकआउट पे मूव नहीं हुआ है, अगर ये ब्रेकआउट फेल्योर का सिनेरियो होता है तो कल बेस्ट टाइम है कि नहीं पहला ये साइन देगा गैप डाउन खुलेगा, उसके बाद कल क्लोजिंग ही नीचे दे देगा 42,200 इसके नीचे, तो हमको समझ में आ जाएगा ये ब्रेकआउट फेल्योर का सिनेरियो है। कल अगर मार्केट इमेजिन करो फिर से गैप अप खुलता है जिस तरीके से मैंने बोला, तो हम लोग प्लान करेंगे 42,950 के ऊपर कुछ क्वांटिटी परचेस करने के लिए, फिर इसको सस्टेन करने देंगे, होल्ड करने देंगे। तो कल बेस्ट सिनेरियो है ब्रेकआउट फेल होने का। अगर फेल होता है तो हम लोग थोड़ा सा सेलिंग के लिए प्लान करेंगे। अगर फ्लैट खुलता है, गैप अप खुलता है, मैं ज़्यादा क्वांटिटी इंटरेस्टेड नहीं हूँ क्योंकि आज मैं इंटरेस्टेड था, लेकिन फिर 43,000 के बाद फिर से सेलिंग आ गया दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ पॉइंट का। तो कल भी मैं देखता हूँ कहाँ पे ओपनिंग होता है, कौन से लेवल पे। लेकिन एक पॉइंट ध्यान में रखो, बायर्स के बाद बहुत अच्छा था, अपॉर्चुनिटी था, यहाँ पे एक्सपायरी हुआ, ऊपर गया, फिर स्लो एंड स्टडी यहाँ पे गया, फिर गैप अप खुल के एक बड़ा मोमेंटम दिया, लेकिन क्लोज नीचे दिया, फिर गैप अप खुला, फिर मोमेंटम था, फिर नीचे। तो कल भी हम लोग सेम मोमेंटम एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ, इसलिए कि नहीं गैप अप खुलेगा फिर मोमेंटम देगा ऊपर की तरफ, तो ये मोमेंटम के लिए मैं प्लान नहीं कर रहा हूँ, राधा देन कि नहीं हाँ अगर ब्रेकआउट फेल होता है कुछ अगर इस लेवल पे मिल जाता है गैप डाउन होके, फिर हम लोग ब्रेकआउट फेल के लिए प्लान कर सकते हैं। तो कल पॉसिबिलिटी डे हो सकता है कि नहीं अगर ब्रेकआउट फेल होता है तो हम लोग को अच्छा ट्रेड मिलेगा, अगर नहीं होता है ठीक है हम लोग वॉलेटिलिटी प्लान करेंगे, क्योंकि ऐसे भी नियर टू बजट आ रहा है, एक्सपायरी आ रहा है, कहीं ना कहीं तो मार्केट जाएगा, डोंट वरी अबाउट इट. लेकिन कल थोड़ा सा अगर गैप अप खुलता है मैं क्वांटिटी कम रख के ट्रेड करूंगा, लेकिन थोड़ा सा सेलिंग के लिए मैं प्लान करूंगा। दो दिन से मैं आपको बाय बता रहा हूँ, तो कल थोड़ा सा मैं सेलिंग के लिए प्लान कर सकता हूँ। फिर निफ्टी अगर हम लोग देखेंगे सिंपल, अगर इसके नीचे निकलता है तो मैं सजेस्ट करूंगा कि नहीं आप लोगों को थोड़ा सा स्ट्रैंगल बना सकते हो फोर्टी, एटीन थाउजेंड सेवन फिफ्टी इस लेवल, और यहाँ पे आप लोग एक स्ट्रैंगल बना बना सकते हो इस लेवल पे। अगर गलती से ये सेवन फिफ्टी नीचे की तरफ निकलता है तो ये स्ट्रैंगल को स्क्वायर अप कर देना पीई को, और जो सी आपने शॉर्ट किया होगा उसको नीचे ले आना एट द मनी के आसपास बीस तीस रुपये चालीस रुपये, या फिर मार्केट को फॉलो करते रहना नीचे की तरफ, तो जो भी यहाँ पे लॉसेस हुआ होगा वो रिकवर होकर आपको कुछ प्रॉफिट मिलेगा। अगर आपको डर लग रहा है स्ट्रैंगल नहीं बनाना है तो मेक श्योर करना है कि नहीं थोड़ा सा अगर फ्लैट खुलने का नीचे आ रहा है तो ओनली कॉल शॉर्ट प्लान करना। अगर इमेजिन करो मार्केट गैप डाउन खुला इस लेवल पे, स्ट्रैडल बना सकते हो 800, लेकिन मेक श्योर करना है स्टॉप लॉस रेडी रखना, क्योंकि क्या होगा अगर नीचे की तरफ आ रहा है, अगर ब्रेकडाउन हो रहा है तो एक शार्प सेलिंग आ सकता है। तो कल ऑप्शन बाइंग का भी अपॉर्चुनिटी फिर निफ्टी में आप लोग को मिल सकता है। तो प्लान ऑफ एक्शन क्या होना चाहिए, पहला क्लू ये होना चाहिए थोड़ा सा गैप डाउन खुलना चाहिए।
825, 800 इस लेवल पे अगर गैप डाउन खुला, बस आप वेट करना 18,800 12 बजे के आसपास अगर ये ब्रेकडाउन नीचे की तरफ हो रहा है तभी हम लोग प्लान कर सकते हैं मतलब ऑप्शंस बाय करने के लिए, और नीचे की तरफ जब जाएगा हम लोग उस हिसाब से रिस्क रिवॉर्ड के हिसाब से प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। लेकिन कल अगर गैप अप खुला इस लेवल के आसपास खुला तो मैं इंटरेस्टेड ज़्यादा नहीं हूँ ट्रेड करने के लिए, क्योंकि थोड़ा सा क्लूलेस मार्केट दिख रहा है, क्योंकि ऊपर की तरफ मार्केट मूव नहीं कर पा रहा है एंड हर दिन गैप अप खुल रहा है, मार्केट फर्स्ट हाफ में मूव करता है, सेकंड हाफ में एक सेलिंग आता है। तो उस दिन क्या होगा जिस दिन अगर मार्केट बहुत बड़ा गैप डाउन खुला और सेलिंग प्रेशर में बना रहा है, क्योंकि सेकंड हाफ में तो ऐसे भी सेलिंग आ रहा है, अगर पहले से ही सेलर्स आ गया और उसके बाद क्या होगा ये मार्केट थोड़ा देखना इंटरेस्टिंग रहेगा। कल अगर गैप डाउन खुलता है, गैप अप खुला मैं ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं हूँ, बहुत कम क्वांटिटी में ट्रेड करना, पैसा बचा के रखना, सो that budget या फिर हम लोग बैंक निफ्टी निफ्टी एक्सपायरी पे हम लोग कुछ प्लान कर पाए, या फिर बजट के बाद का दिन भी एक्सपायरी है तो मोमेंटम आने वाला है, एक या दो एक्सपायरी में बड़ा मोमेंटम आएगा। तो बेस्ट यही है कि अगर कल आपको मार्केट समझ नहीं आता तो फिर वेट करेंगे, नेक्स्ट डे ट्रेड करेंगे। कल अगर गैप अप खुलता है मैं ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं हूँ, gap up in the sense 50 point plus minus खुला तो भी मैं इंटरेस्टेड नहीं हूँ, लेकिन एनीथिंग बिलो 100 पॉइंट या 200 150 पॉइंट गैप डाउन खुलता है निफ्टी, बैंक निफ्टी, फिर निफ्टी कहीं पे भी अगर इस तरीके का गैप डाउन खुलता है, थोड़ा सा नीचे खुलता है सौ डेढ़ सौ पॉइंट इस हिसाब से, तो थोड़ा सा मैं इंटरेस्टेड हूँ सेलिंग करने के लिए। आई होप ये पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा। कल गैप अप खुल के अगर एसएल भी हिट करता है, वॉलेटिलिटी होता है या फिर बहुत बड़ा मूव भी हो जाता है तो भी हमको फर्क नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि हम लोग ब्रेकआउट फेल के लिए प्लान कर रहे हैं। अगर कल गैप अप खुलने का थोड़ा सा क्रॉस करेगा तो हम कम क्वांटिटी में ट्रेड करेंगे, 18,950, 42,950, ये सारे लेवल पे हम लोग कम क्वांटिटी में बाई करेंगे, फिर वेट करेंगे। अगर अच्छा मूव किया तो हम लोग कम क्वांटिटी में प्रॉफिट बुक करेंगे, अगर रिवर्सल आता है तो हम लोग वेट करेंगे, एक दिन के बाद ट्रेड करेंगे। चलिए निफ्टी देख लेते हैं। निफ्टी में मोमेंटम सिमिलर लेवल पे अगर आप लोग देखोगे, आज एक अच्छा मोमेंटम दिया, कल भी मैंने आपको एक पॉइंट बताया था 18,100 के ऊपर बाइंग हो सकती है। 100 के ऊपर एक मोमेंटम आया, 160 तक गया, फिर एग्जैक्टली जहां पे गैप फिल हुआ था उसी लेवल के आसपास ये सेल ऑफ आ गया। अभी अगर देखेंगे नो डाउट यहाँ पे तीन टच पॉइंट आ चुके हैं, तो हम लोग को एक अच्छे लेवल मिल चुका है। 18,160 के ऊपर अगर कल भी निकलता है हम लोग बाय कर सकते हैं instead of bank Nifty. Nifty आप लोग फोकस कर सकते हो, कल अगर ऊपर निकलता है 18,160 के ऊपर हम लोग प्लान कर सकते हैं, क्योंकि इसके बाद यहाँ पे एक रेजिस्टेंस एक बड़ा मोमेंटम कर सकता है, 200 तक हम लोग का टारगेट होना चाहिए। बाय एनी चांस अगर इमेजिन करो कि नहीं, यहाँ पे अगर आप लोग देख रहे होंगे अगर 18,880 के नीचे कहीं पे भी गैप डाउन खुले, ये लेवल पर अगर गैप डाउन खुल रहा है तो पहले हम लोग का टारगेट हो जाएगा 18,020, उसके बाद 18,000 अगर सस्टेन नहीं करता है तो हम लोग होल्ड कर लेंगे, इसको रख लेंगे, क्योंकि यहाँ पे अगर सेलिंग आता है तो एक साफ सेलिंग आ सकता है। तो कल हम लोग सेलिंग तभी प्लान करेंगे एग्रेसिवली, एक गैप डाउन खुलेगा तभी प्लान करेंगे। अगर गैप अप खुलता है, फ्लैट खुलता है इसी रेंज के आसपास, तो हम लोग वॉलेटिलिटी के लिए प्लान करेंगे या फिर 18,160 के लिए बाइंग के लिए। आई होप ये पॉइंट आप लोगों को समझ में आ गया होगा किस तरीके से मेरा प्लान ऑफ एक्शन रहेगा। चलिए अभी हम लोग देखेंगे स्टॉक देख लेते हैं। पहला स्टॉक है बजाज ऑटो। अगर हम लोग देखेंगे एक रेंज के अंदर आपको यहाँ पे दिख रहा है थर्ड थ्री सिक्स टू फाइव हो गया, थ्री जीरो, इस सारे लेवल पे हम लोग प्लान कर सकते हैं। अगर ब्रेकआउट देता है तो बहुत अच्छा मोमेंटम आ सकता है। दस रुपये का स्टॉप लॉस होना चाहिए, वन इस टू मिनिमम हम लोग का टारगेट रहेगा। नेक्स्ट स्टॉक है बीपीसीएल, यहाँ पे चार दिन से सिमिलर रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है तो एक ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन यहाँ पे हो सकता है। यहाँ पे अगर देखेंगे हाई लो अगर देखेंगे, बॉडी अगर देखेंगे सेम रेंज के अंदर है। थ्री फिफ्टी के ऊपर हम लोग इसको प्लान कर सकते हैं। दो तीन रुपये स्टॉप लॉस यहाँ पे होना चाहिए, वन इस टू मिनिमम हम लोग का टारगेट रहेगा। नेक्स्ट स्टॉक है रिलायंस, एडिएंट, रिलायंस, ये सारे स्टॉक थोड़ा सा कल मैं वॉच करना पसंद करूंगा, इवन एडिएंट भी, क्योंकि जिस लेवल पे ये ट्रेड कर रहे हैं थोड़ा सा अगर मोमेंटम डाउन साइड रहता है तो एक सेलिंग प्रेशर बन सकता है। और एडिएंट समवेयर अराउंड इस तरीके से तीन दिन से समवेयर अराउंड इस तरीके का कुछ मोमेंटम कर रहा है। अगर नीचे की साइड ब्रेकडाउन होता है तो हो सकता है आपको एक साफ सेलिंग देखने के लिए मिले, तो वो सारे पॉइंट थोड़ा ध्यान में रखना, क्योंकि अगर मंथली चार्ट देखेंगे एंड ये देखेंगे रिलायंस एडिएंट का थोड़ा सा वीक दिख रहे हैं, तो हो सकता है कि नहीं हम लोगों को यहाँ पे और एक सेलिंग का अपॉर्चुनिटी मिले यहाँ पे, क्योंकि प्राइस एक्शन आपको दिख रहा होगा सेलिंग के साइड और ऑलमोस्ट लास्ट स्विंग के आसपास क्लोज दिया है। अगर थोड़ा सा कल मोमेंटम करता है तो फिर से ट्वेंटी फोर हंड्रेड के आसपास भी हम लोग को मिल सकता है। टू फोर थ्री जीरो के आसपास क्लोज दिया है तो टू फोर टू एट हो गया, टू सेवन हो गया, ये सारे लेवल पर अगर हम लोग मिल रहा है पाँच सात आठ रुपये का स्टॉप लॉस होना चाहिए, वन इस टू हम लोग का टारगेट रहेगा। लेकिन एक पॉइंट ध्यान में रखो, अगर ये गैप अप खुल जाता है, इमेजिन करो टू फोर फोर जीरो के आसपास अगर गैप अप खुलता है इस लेवल के आसपास, इमीडिएटली इसको इग्नोर कर देंगे और ट्रेड नहीं करेंगे, क्योंकि यहाँ से अगर हम लोग वेट करेंगे ब्रेकडाउन होगा तो बहुत बड़ा मोमेंटम जा चुका होगा एंड एसएल हिट होने का चांसेस ज़्यादा है वॉलेटिलिटी के लिए। आई होप ये पॉइंट आपको समझ में आ रहा होगा। वीडियो अच्छा लगा लाइक है फ्रेंड्स, अभी के लिए इतना ही, थैंक यू.